एई गाइस वेलकम टो अलफा सारजेंट आज के इस वीडियो में बात करने हो आज कि कैसे इस वलहाला में आपको अच्छे अच्छे गियर्स मेरें चाहे वो हैवी शील्ड हो या टु हैंडड स्वोर्ड हो अच्छे गियर्स बेसिकली कैसे मिलें तो आप देख सकते हैं यहा और नए ब्रेसर नए आर्मर नए उठाई हैं तो आज की वीडियो में बात करेंगे कि सब कैसे होता है कहां से मिलती हैं सब चीजे लेट्स के ड्रेइल बहुत बढ़ा गय में बहुत बढ़ा मैप है घूमते तो नहीं रह सकते और खासकर हैं पर हम और चीज देख लेते है जैसे कि अबिलीटी सेशन में जब आप जाओगे तो आप देखी आप मेरे पास क्या है जैसे कि यह रेन रन और बैश, ड्रोंग एक्स, अबिलीटी। कई सारी डेर सारी अबिलीटी मुझे अभी भी मिली हैं तो रन और बैश का मुझे अब ग्रेड भी मिला इसमें तो आज की वीडियो में भी यही बात करेंगे कि इनको सब को ढूंदना कैसे एजली और बहुत जल्दी मिल जाएंगे सारी चीजे चलिए लेट्स केट स्टार्टर तो पहली चीज क्या कर सकते हैं आपकी अप कहीं से गुजरेंगे तो अगर आपको क्रिशन मार्क साइन मिलता है मैप में तो बेसिकली दे आर इंफॉर्मर्स तो आपको बता देंगे कि कौन सी चीज कहा है सिर्फ थोड़े से सिल्वर्स लेंगे तो मैप में जैसी वो दिख जाए उन तक पहुँचे पहले तो जैसे ही आप उन से बात करेंगे वो थोड़े से एक्सचेंज में आप से सिल्वर मागेंगे जो कि कोई दिक्कत नहीं है बहुत चोटी रकम है उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑप्शन्स आगें गियर चाहिए आपको बुक अफ नॉलेज चाहिए तो जो ज्यादा चमक रहा होगा ना वो यह रहा मिल चुक है हमें तो यह लोकेशन है ग्रैंड ब्रिज का तो यह वैंडरिक और मेल्डबर्ण के बीच में जो ग्रेट रिवर पड़ती है उसके आज पास मिल जाएगा आपको एक बंदा एक इन्फॉर्मर और दूसरी गवर ब तो आप मैप में अगली बार उनलाइन आएंगे तो आपको इमेज दिख जाएगी तो आपको पता शल जाएगा की तो यह एक हैंडी फीचर हो जाता है फोटो मोड को इस्तमाल ऐसी जवह पर करना चाहे आपको इंगेट मिले कुछ भी मिले तो आफ एक जल्दी से फोटो म तो मुझे अभी अमग्रेड मिला रन एंड बैश का तो इस सारी चीचे मैंने अभी जल्दी जल्दी निप्टा दी हैं देर सारी अबिलिटी उठा ली हैं और देर सारी अच्छे गियर्स तो हर बार शायद बहुत ज़्यादा कूल अबिलिटी या कूल वेपन ना मिले तो फिर आप दूसरी चीज़ ये कर सकते हैं कि डिवेंस तो पे वापस जाके कार्टो ग्राफर से बात कर सकते हैं तो अगर आपने ये विल्दिंग नहीं बनाई है इट्स दर आइट टाइम टू इट यहाँ पे आपको सारी इंफो मिल जाएगी रिगार्डिंग इंगर्ट् एरिया वाइस मिल जाएगी जैसे यहाँ पे देख सकते हैं सारे नाम पढ़ें स्किरो स्कार इस्टेंग लिया हर चीज़ यहाँ पे है उस हिसाफ़ से आप पार्टिकुलर लोकेशन पे जो ढूंडना चाहते हैं बस उसमें आपको क्लिक करना होगा यहां से तो यह आप ब उपन करता हूं यह जो सबसे ज्यादा चमक रहा है यह यहां यहां पे आप देख सकते हैं तो पस अब यहां तक पहुंचना ही काम बचता है लेकिन कई बार आप अजीब जगह फास सकते हैं क्योंकि अच्छी चीज़ें थोड़ी मुश्किल जगह पे मिलती है तो आपको थोड़ी बहुत फाइट लेनी पड़ेगी तो जैसे यह सब होने लगता है तो आपको फिर आदत हो जाती है लिया थोड़ा हएं सब तॉअ आप फॉड़ा सलना ऊगुं प्रॉपीर कोई बात नि eightnija पाड़ें को और फायते हैं वैसे मज़ा आगया आप यूज करके टॉर्च तो यहाँ पे मुझे बहुत प्यारी शील्ड मिली थी बहुत ही प्लैंक और बकलर है शायद नाम जानती हो आप कि इत्य अच्छे चे नाम रखते हैं तो इसके स्टाट्स मुझे सबसे जादा अच्छे लग ध्यान रखिएगा order come up जो कि हाइथम के hidden bureau बनने के बाद बनता है तो आप हाइथम को जाके medallions दे सकते हैं जो आप मार के पाओगे जीलिट होगे रखो उससे आपको हाइथम ability देता है तो ये एक और चीज है ability पाने का जरी हाइथम भी है और हाइथम भी अच्छे गियर् बिल्डिंग hidden bureau hidden one bureau वो आपको शुरू में ही बना लेनी ध्यान रखना बहुत फायदे है इसके क्योंकि यही बंदा आपको fire ability as well as poison ability देगा तो ये भी एक चांस है अच्छे weapons और अच्छे ability बटोरने का इसके लावा हम बात करें तो एक और building आपको बना लेनी है जो की है reda की तो रेडा को बच्चा समझते हैं कि भूल बिल भूल मत करना बहुत भयाना contact सभाई के तो जब भी कोई merchant आया आपकी लाखे में आपको पता चले रेंड़ी से तो जरूर बना लेना आप ये बहुत ही ज़्यादा काम की चीज़ है reda तो reda का एक shop है जहां पे आप चीज तक रहती है उसके बाद चली जाती है तो ध्यान रखिएगा तो mythical weapons कुछ मिलने के चांद रहते हैं उसके लावा आपको contact भी देता है reda जो contact करने से आपको opals मिलते हैं तो opals basically आप use करते हो reda shop पे तो जब भी कोई mythical sword या कुछ ऐसा मिले आपको reda store पे तो आप opals से ले सकत nickel ingots, tungsten ingots यह सब चीजें मिलने के बहुत चांद से रहते हैं तो अब वहाँ जाके फिर location पता कर सकते हैं उन जगों की कहां मिला था उसके अलावा rune shield मुझे अभी अभी मिला जो जिसके pretty much अच्छे stats हैं heavy shield है यह मुझे अभी अभी मिला reda के एक mission करने पे तो एक particular mission वो कर होगे तभी आपको rune shield मिलेगा इसलिए बहुत important है reda के missions I hope यह वीडियो आपको अच्छी लगे और आप भी बहुत ही ज्यादा जल्दी सारी abilities और सारे अच्छे weapons निकालोगे so if you like the video do subscribe my channel alpha sergeant thanks for watching मिलता हूँ अगली वीडियो पे